हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में आप्टेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ एम चुन के वरकरी जिलास में क्या जामें PSP वाल होंगा? किस लड़ाई में महाजित धरालों के जबाग मर रहे हैं? गुली इमनिंग और वरक्सिंप टुनाइब इसकारिया लोजरा का एलेक्शन कौन जीतेगा? उसके बाद बात होगी मुतहितर कौमी मूवमेंट के दो टुकडों की एमक्यू एम मजीद ग्रॉप में तक्सीम, संगीन बुहरान का शिकार फारूग सतार और अर राप्ता कमीटी ने एक दूसरे को फारिख कर दिया राप्ता कमीटी ने फारूख सतार पर संगीन इलजामात लगा दिये खालिद मकबूल सदीकी का नमीनर तो बन गए मगर इलेक्शन में पार्टी का मस्तक्बिल क्या होगा पूछेंगे MQM के रहनुमा रऊफ सदीकी से पाकसर जमीन पार्टी के रहनुमा और डेपटी मेय कराची अरशद वोरा से अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा शाही से अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा शाही से and a very warm welcome to the show आखिका मुतहिद कामी मुव्मेंट पाकस्तान दो धरों में तकसीम हो गई पहले तो नज़र आ रहा था अब ये हो गया है पहले जो धरा है वो भादराबाद जिसने फारुक सितार के खिलाफ बगावत का अल्म जो काफिर ऐसे से बुलंद किया हुआ था मगर कल उन्हें बकाइदा उफिशली उन्हें कर्णीनर के ओदे से हटा दिया जवाब में फारुक सितार साहब ने पूरी राप्ता कमिटी को ही फारिफ कर दिया खालिद मगबूल सिदीगी अब फारुक सितार की जगां MQM के कर्णीनर है मगर फारुक सितार इस वैसले को मानने के लिए तयार नहीं है अगर कामरान भाई का नसला होता है कि सबख मीमा मा राजा पार, सरबरागा पालो, आफियार, जीना खीर है नियार आए टेक के दिएदोक बन्यो का मसला मही हो तिएख दिएऍभर का मसला हो दूसे जारम खालिट मकबूल सिदीगी ने फारुक सतार के बारे में भी कुछ बात ने कहीं नेट्स वाच चेना आप तारीक बताएगी कि ये तखसीम हुई है ये ततहीर हुई है इसका फैसा तन्जीम बाद में करेगी इसके बजाए कि तन्जीम जिस तरह से चलाई जा रही थी वो 2018 के एलेक्शन तक पहुँच ही नहीं पाती मैं नाम नहीं लूँगा अगर उनको रोकना शुरू नहीं किया जाता तो इसेम्ब्लियों में जिस तरह के चेहरे पूरी MQM को महाजर कौम को और हक परस्तों को रिप्रेजेंट कर रहे होते पूरी कौम का सर शरंदे जुका हुआ होता टिसोडियों से भरी होती यहवान और कुछ नहीं कहना चाहरा लोग बोलेंगे कि शायद आप किरदा कुछी पर आगए है जिर्वेफ सिदीकी साथ थांक यू वरी मुश विइंग ऑन दे प्रोग्राम आपके ग्रूप ने सिर्फ कामरान टिसोरी क्या टिकेट दिने पर फारुक सतार को अलग किया है या मामला कुछ और है जिसे कि वह आप किया है पहली पर दिने के ये जो लगस है न हमारे गुरूप में बात गुरूप की नहीं है बात असूल की है और M.K.M. पाकिस्तान के अंदर मैंने बड़े वादे तो पर जब बसालिती कमिटी के रुकुन की है सिसे में पहली दफ़ा गया था तो तमाम मीडिया के सामने में ने एक बात कही थी कि M.K.M. not for sale और इसके अंदर सारी बाते बिना थी और सारी बाते मैं बता चुका था इससे सब लोग हमारे कारकूर नमारे हमारे अवाम जो हमें मुन्तखब करते हैं जिनोंने हमें नमान जी के का हख दियावा है वो इन बातों को समझ सकते थे दूसरी बात ये थी कि ये मामदा एक सैनिट की टिकेट का नहीं था क्योंकि M.K.M. अपने उसूर पे हम मेडल क्लास की लीडर्शिप करते हैं हम कोई जागिरदार और वडेरे और मौर्णिसी सियास्ट तो करनी सकते हैं कि हम जो कहें और वही पूरी बाते होती जाए हमारे तो सर्वाइवल इसमें है कि हम अपने उसूरों के साथ अपने तैश उदा आईन और कानून के तहर चलते रहें तो हमारा सर्वाइवल है तो ये मसला सिर्फ सैनेड की चार सीट का नहीं था मसला यह है कि अगर ये चार सीट हम छोड़ देते हैं तो ये चार सीटे पिर कहां जानी थी डेफिनिलिटी पर इस पार्टी अनपोज आ जाती और पार्टी के अंदर पहली दफ़ा ऐसी सुरतियाल बनी कि एक फर्द के वज़े से जगड़े होने लगे तो बात एक फर्द की नहीं है बात यह है कि पार्टी की इतनी सीनियर लीडरिशिप पच्छेस साल तीस साल के लोग बैठे वे हैं उनका कोई तदारुक तो हो वो एक बड़ा मशूर शेर है न कि वो मुझ को छोड़के जिस आदमी के पास गया वो मुझ को छोड़के जिस आदमी के पास गया बराबरी का भी होता तो सबर आ जाता लेकिन मसला यह है कि हम लोग तो कोई कंडिनेट नहीं से पिर ये बाते आने लगी हैं कि जनाब हम लोगों खुदाना खासता बंदर बाट का रहे हैं अब बंदर बाट का देखिए जो नाम यहां पे राप्ता कमीटी ने मनतखब किये बैरिस्टरा फरोग नसीम वर्ल्ड फेम परसनेरिटी एक बहुत बड़े खानूंदान नमबर दो नसरीन सैनेटर नसरील जनिर जिनकी पूरी जिन्दगी इज़त जिएत में गुदर गई अ शब्टिर काईब खानी जिसकी पूरी जिन्दगी इसमें गुदरी अमीन उल्हक तो इस हटक तंग आके जो साथ मौा से और यहीं मसला नहीं था बेशुमार मसालते जब मैं पहली दफ़ा डाक्टर साब के पास गया मसालेती कमेटी के रुकुन की ऐसे से तो हम तो एक दूसरे को जानते हैं था जिन्दगी बर तो मैंने उनसे छूटती एक बात कही थी मैंने का डाक्टर साब पंदरा मिनिट की ड्राइव है और आप कन्वीनर हैं और वो मरकजी आफिस है आपका आप वहाँ पे चले और सीधी बात है कि जो मैरिट होगा उस पर आप फैसला करें और मैं आपके साथ खड़ावा हूँ लेकिन ये जो मसालेती कमेटी आ रही है ये बदाते ख़ुद आपके लिए आपके प्जिजिट को कंपरमाइज कर रही है मैं उनको यही समझाता रहा रहा तीन दिन तक यही करता रहा चौते दिन पर मैंने उनको का कि देखे रख साब जितनी देर आप करते जाएंगे उतनी देर आप लूस करते जाएंगे कारकुनान और रवाम अब अब बताईए सरदार साब जैसी शक्सियत साथी मुझे तो डालिये भाड़ में सरदार साब जाविद अजी साब मसालती कमेटी जैसी यहां पर कैमडे लगे वे वह रवाइा है हम आ हूरे हैं हम डेर डेरल घंते तक बेखी आपर इंतिजार करने चले ​​ वाई, कोई बाद नहीं है, हमारे साथी हैं, तो देखें, जो मैं समझा सकता था, जो मैं जित खजच समझा सकता था, वो मैंने समझाया, अकल तो पिर अल्लही देता है ना, फिर आखरी दिन तक, और फिर पूरी राप्ता कमेटी, पूरी पूरी राप्ता कमेटी, जाके, एक गंटा दूर गंटे बैट रही है फिर वहां नारे लग रहे हैं पार्टी इस तरीके से थोड़ी होती है राटा कमीटी ने वो भी हम दिखा देते हैं कि उन्होंने राटा कमीटी के इल्म में लाए बगए पार्टी आएन तब्दील किया फारुक भी कोताही से पार्टी की रिजिस्ट्रिशन मन्सुख हुई राब्ता कमीर्टी के इतमाओत को ठेस पहुँचाई लाब्ता कमीर्टी को बताये बगयर अरकीन को चुनने और फारेख करने की इख्यारात अपने हाथ में लिए फारुक सता खिदमते खाल्ग फाउंडेशन के चीफ ट्रस्टी है लेकिन ये अदारे तबाह हो गया ये अदारा तबाह हो गया ये असल में केस है हम समझ लें फारुक सता खिदमते खाल्ग मैं एक जुमला इसके उपर बोलू जितने भी आपने पड़े एक बात कि बिंगे पार्टी सर्वरा देखें ये जो आइन चेंज हुआ है ये आप जब बता रही हैं तो शायद आवाम बिलकुल इसको आसान से ले रहे हैं ये बन्यादी तोर पे फोर्ज हुआ है हम जो इलास में बैटते हैं जिस शीट पे हमारी हाजरी पे हम दस्तकत करते हैं वो शीट ल पर भी दर गदर किया और फारुग भाई ने फारुग भाई ने माजरत की उस पर पूरी राप्ता कमेटी से के जिस सरा पहले की चंड गल्कियों प्याप्या आप मैंने माफ मागी थी और आपने माफ किया हमने फिर कहा आगए जाहरी सी बात है कि देखें पार्टी के हमें क्यों वो भी क्यों वो भी इसलिए कि हमें करोड़ों लोग अपने हाक नंमान्दी की हमें दिया हैं अब उस हाक नंहीं कर सकते हैं कि हमारी आखों के सामने चीज़ें इस तरह दुखती चली जाएं और हम बैठे वे एंग एक Eck शक्सियत यदुष्यारा दो दो शक्क साथ एक राए ये भी है कि बहुत जादा पॉब्लिक ली हुआ जो भी हुआ लेकिन शायद पार्टी इसके अंदर जम्हूरीत की तरफ भी एक गदम है आप उसको यही समझ रहे हैं या हमें बस MQM बिकरती वी नजरा आ रही है नहीं सबसे बहुते हैं मैं आपको शुरिया दा करता हूँ देखने सुने वाले को सानाम देता हूँ और आज तो मैं जो भी बात करूँगा वो पार्टी उनसे 12 रोके इस एहुमन एक इस इनसानियत बात करूँगा कुछ चीज़ ऐसी होते हैं कि वो हाकीकत होता है वो कड़वा क्यों ना हो तलक क्यों ना हो उसको सुनना भी पड़ता है उसको समाझना पड़ता है और उस हाकीकत के मताबग फैसले करने चाहिए ठीक ये एक हाकीकत है कि एम पहले जो था वो एक मापिया और देश्यगर तन्दीम था जिसके फैसले अठल होते थे और वो अड़र उपर से आता था कोई भी होता था पंजाब से लोग खेबर पुक्तवा जिस जन बनने कुछ जानते भी कोई नहीं था वो भी सेनेटर एम मापिया लैंड ग्रैमिंग और ये जो मिलिटर विए चीज़े खतम होगी नहीं होगी पिर इस पर हमाद कर देड़ा तेरा का प्रेशर शुरू हुआ और उसके नतीजे में अब जो तर्जीम बनाएं यह मैं समझते हैं और में इसलिए अच्छा किस आप क्या समझते हैं कि साओ में बस्काने कि यह खुशय है लτο कि हैं इसलिए कि इसमें इफिरा यह यह गया ठीक यह चीज़ पहले नहीं हो सकता ता हाफ की पार्टी में मिलिफा यह प्रेशेन फोड़ है नोगने हर नहीं ह outta बिल बेट करके, आप अपने अईनी की रीविजिट करें, उनके कोई खामियां, कमजूरियां उद्धूर करें, और इस काराची में हमने चाहिए हैं सब के लिए, लेहाज़ा उसकी रीविजिट की ज़रूरत है, अईनी में कोई कमजूरिय इंसानों का बना हुआ है, यह री लोग पूछते हैं, जिस हम मुलत के यह मैं प्तिहार है, उसके रोधा बेटा शहीद हुआ, उसकी खुर्मानी है, बशीर बिलोर है, उनके खादनान की खुर्मानी है, तो आप करें कि लिजिटिमिट सवाल था, अगर फारुस उतास से पुशा गया, कि आमने ने नहीं मज आप देलो, ठीके है, अपना इस अन्यूस आप देलो, ठीक है, अजिट खुर्मानी है, आपना अपना पॉंत व्यू दिया, आफर में एक बारुस उतास सुषिव मही खुर्मानी हुष। अर्शिद वरास आप यह माई साथ मौजूद है वर वक्फे पे जाने से पहले शायी सेयद साथ आप बात करे थे कि जो हो रहा है वो ठीक रहा है लेकिन अख्तलाफात हल कर ले मेरे चलब इसमों जो है ना इसे इसे इनसानियत अपील करता हूँ सबसे चाहिए वा अमिर खाना है चाहिए फारू भाई या गूई भी हो मेरा फिर्ण ही है कि साथ शेपाफ सियासत में आने के लिए आप लोग तोड़ा कुर्बानी देनी है उसके वज़े कि आप एक ऐसे और बदनाम तर्दीम से बाहर निकल आये हो। तो मुख्किला तो है तो है मंगर आपने इनके भी ही करें हाँ ऐसे बिए जलोग सियासतों के कि चाहिए व्मुख' को चाहिए कि यह अपनी अईन में कोई सी चीज़ है और अगर फारुस सिस्थान ने अकिरा यह काम चाहतु घलत है आईन में जब भी चाहए होता है वह बागादा कॉंसल के जरीए वो मशाूरत होता है मशावर की जान अटिफाखराई से आजिन में चेजिए होगी है ठीक है अरशिद वोई साफ ठांक यू वरीमा शुबिंग अन्दर प्रोग्राम मुस्तिफा कमाल साब ने का कि MQM की लडाई से हम कोई फाइदा नहीं उठाना चाहते तो क्या आपका सिक्स्टांस है आगर आप इस लडाई से कोई परेशान होकर आपके पास आएगा तो आप नहीं लेंगे उसको जी, बिस्मिल्ओन में और आप समाह में आप समय होगे तो आप समय आलेकुश्यू आप समय है तो आप समय होगे और आम स्पार पुसक्ते आप मीडिया पर जाता हो और मीडिया पर जाया है वो दिससे रीचे से होथा हमारी ज़ेक्श दिए रखनी हो, जो we try to avoid as a policy. और दीजे सबसे बडी बात जना आपके इस्वार रहता हूं, रउस भाई का मैं बहुत अद्राम करता हूं, रखनी हैं बुर्किल भाईयों की पराभ हुए है. इन्होंने अभी खुछ कहा था रोई बाइबे कि 37 माह से ही ये फिर्फला चाल जाता तो ये सेलेट की टिकेट का इश्यू मी था और ये डिस्टूट जो है मुक्तरिफ अब जब देश्टे मुक्तरिफ मौकफे डिस्टूट के पार्टी में उपर की लिडर्शिप में होते जाएं और अगर आपको याद हो जाड़ जा जिस दिर्फला जाएं जाएं लिए जो जो अगर आप जिस्टोट में इन्होंने पार्टी परी तो अगर इसके शुरूँ से बिए जिए जिए अपना एक तो आप तो खुद इदर ही थे खुछ नसे पहले तक तो आपको तो को का मावला थे। कौंए परेशान थे और किसे ऊतर हुक सिर्थ परीचार्फ थे। भूत इसे कि अan सिर्फ इसने, क्टुए तन्हें ऑत्या हुटे का जिति हुघा है। यह मेरे अलब थेखाकर Γप्ति के कि अदियी हुआ श्बजक्त कि मौनाती थे। तो जब टिक्तों का मसाला आएगा तो एक बिरेबान के हाथ ने ये ने अलबास से और आज ये साधिजी हो गया तो मैं जहना मैं समझता हूं कि इसमें लीडर्शिप का सबसे बड़ा जो रूल होता हो लीडर्शिप का होता है तो इसके बास पर तो तुमाम सेनियर जो भी वहां पर सेनियर लीडर्शिप होती है तुझे आवाम में कराशी की आवाम में वह देखा है पिछले पांच से दिने में ये बड़ी बड़ सिक्मत यह नहीं होना चाहिए है लेकिन आप में का कि हम फाइदा नहीं उठाएंगे मगर आपके रोट की उतर जा सकते हैं और जहां भी रहें सर आपकी पार्टी से निकल के लोग अगर वापस चले जाएं तो फिर इस उन्फॉर्टनेटी वासे के बात को बहुत सारे लोग हमारे पास आने को तैयार है एक एक अपने जो है जो उसके दिल की आवाज है जो बेटर समस्ता है वह अपना प्रक्स्त प्रक्स्त है अरे की परस्ते नहाज़ाद है जहां तक हमारी पार्टी पालिशी है जैसा भी शाहिए सिजब ने कहा आगा कि या जो है ते तमाम लोगों को साह में लेकर चलना है ये तो खास तो पर साइसे सब तो बताना चाहूँगा कि मुश्कितफ़ा अमक्माल में जो महबत का पेगाम दिया है महबत का पेगाम देकर चले हैं किराची में तमाम पॉम्नियतों को ये बड़ा बड़ा अचा पेगाम है कुछ टेक्निक का चीज़े में चाहिए आज कर प्रोग्राम किये कर्दी पारी कि लोग डिसम तमाम डिस्ट में इस सर्बूरा बड़ा अचाहिए आज आज एंक्यव में ख़़एगी थी तब लोग तो एकक्षटर ही थे या इनफॉच्टनेटली कुछ सियासत ऐसे खेली कई थी जिनको अला करना ने की कोशिश की थी ल हम समझे कि आमिर खान साब हो सकते हैं या कोई और भी हो सकता है देखे पार्टी पहली बात मैं इसकी विजात करना बड़ा जरूरी समझता हूँ शाहिए सही साब ने बहुत कुछ फर्वाया मुनासिब नहीं है कि हम एक टॉप शोवें बैठे हूँ और इतने सीरियस एलिगेशन लगाएं लेकिन बारहल जो उन्होंने फरमाया वो खुद भी सोच लेंगे सोच सकते हैं लेकिन मैं आगे बात करता हूँ कि नमबर वन पारटी के अंदर शख्सियात प्रिवेल नहीं करती हैं पार्टी के अंदर उसूल प्रिवेल करते हैं देखे ना ये आमिर खान का नाम लेकर कि ये गुरूप बन गया या फुलाग गुरूप बन गया बात ये है कि आमिर खान सीनियर डिप्टी कन्वीनर रहे और आपने कल देखा कि उन्होंने खुद ही फरमा दिया जब इर्जाम लगने लगे तो उन्होंने फरमा दिया कि जी मैं जिन्दगी भर नहीं बनूँगा मेरे खाल में ये किसी पार्टी के अंदर आप जो कुछ देख रही है किसी पार्टी के अंदर इतनी जमूरियत किसी में भी नहीं है कि इस तरीका से स्टेर्ण लिया जा सके पार्टी में जो टू-थर्ड मिजॉरटी से पहले भी फैसले हुते थे अब भी फैसले होते और डाक्टर चालिद मकबूल शिद्धिकी को टू-थर्ड मिजॉरटी के साथ ये जिवेदारियां सोपी गईे हैं इसी तरीका से डाक्टर साब के लिए भी टू थर्ड मिजॉरिटी थी जो उनको दी गई थी और उसे वो वापस ले ली गई ये हंगामा जरूर हुआ साथ दिन का लोगों ने देखा अवाब ने देखा कारकुणान ने देखा हम कोई शेर खमोशा की पार्टी नहीं के खबरस्तानों में पार्टी है जहाँ पर कोई बोलता ही नहीं हमने एक ऐसा मैार मुतखक कर दिया है तमाम स्यासी पॉलिटिकल पार्टियों के लिए एक मुश्किल खड़ी कर दिये है कि पार्टी का सरवरा अगर अपनी मनमानी करेगा तो उसके खिलाफ उसकी सेंट्रल कमेटी दो टोक अंदाज में फैसला कर सकती है ये एक बुनियाद हमने डाली है पार्टी के साथ एक मौके पर आपके सीनियर लीडर ने मुझे कहा कि हम एक और अलताफ हुसें नहीं बनने देंगे ये इस किसम की बात कोई अंदर भी डिसाइड हुई थी क्यों ऐसे टिंडेंसी थी फारुक सतासामे के लग रहा था कि डिक्टिटोरियल टिंडेंसी है या अपनी बात पर बहुत ज़्यादा दबाओ डाल रहे है क्यों कि कई लोगों ने हमें कही कि हमें कोर अलताफ हुसें नहीं बनने देंगे लेकिन आप इसके साथ दूसरी स्यासी जमातों का भी नाम ले लें वहां के भी लीडरान ये कहते हैं कि वो अपने लीडर को भी तबदील कर सकते हैं क्या एन पी के अंदर से आपने कभी सुना कि हम उनके सरवड़ा को तबदील करने की जुरुत कर सकते हैं कि अगर वो अपने अहले खादनार को टिकेट दे या मुस्लिम लीग नून में या किसी भी सियासी जबात का मैं किसी को नहीं कर देखिए बात ये नहीं है वह तो शबाव शरीश साब का भी कह रहे हैं वो कह रहे हैं मिरी नौकरी मुश्किल में है मुझे ना काई कोई मैं ये बताना चाहरा हूँ कि ये M.K.M. ने एक ऐसा ट्रेंट सेट कर दिया है अब कि हर पार्टी के अंदर खुद बहुत डेमोकरिसी आएगी मैंने बताया ना कि हमारे हाँ कोई शख्सियत का कोई गुमान नहीं है हमारे हाँ असूल है आगरी वे दियूसर आप में जो कही है आई गय ते बिल्कुल सही की फर्मारे है आप शख्सियत सब्सक्राइब हमेशा ठीक पार्ट करते हैं उनको उटानी की जुरूत ही कभी नहीं है नहीं ऐसा नहीं है हमारे हाँ अलाडी यह भी बोले हमारे हाँ आर्लेडी एक सिस्टम है हमारा अहर ऺ congressिबे का प्रमेंशल पार्लेमानी बॉर्ड है वह बोर्ड पहसे ला करते है हमारा जीड special कभी न की है इक बताओ हमारा यभी जोua घेशन होगा सिंक अले क्या थे वोड़े बरुश्तान का अपना होगा खेबर तुमा का लगए पालिमानी बॉर्ड पैसे ला करेगा कि किसको टिकेट देने पिर उसमें हम जिल्लों के वाड़ों के मशाहुर्द करते हैं अब यह जो हमने टिकेट दिये और कुछ अभी भी बाकी है जहां पर आट और दस राजे तो वो पिर अपिर अपिलिंग बोर्ड में जाएगा और अगर उस ने नहीं होगा पिर उम मरकज में जाएगा तो हम अरपाई एक सिस्टम अलडी है शाहिद दो को मालूम ना हो लेकिन हमारे एक शक्त पैसले नहीं कर लेकिन है उसके बावजूद हम देखने हैं कि political parties की leadership तो वही है कई सालों से consistent की इसको जमात में अने इतका देखा है अब एक error इंट्रिडूस पर कर लो ही कि भी अब खांदानी सियासत के मौरुसी सियासत के क्यों है ठीक है और खांदानी सियासत का लिकर करें तो मैं बताती है जो एक वक्षिकर जा रहे हैं एक और election इस वक्त उसके results आ रहे हैं जिसमें खांदानी सियासत मौरुसी सियासत के खिलाब बोलती रही अब वो मौरुसी सियासत की एक अलग definition हमें बताना शुरू हो गई लेकिन बा तो वो हलग दियाता है कि हम सब जाए जिए तेकर ने लिला है अल्काव उसें की तरफ से और हम उसा बल्काव उसें करा है जो फारुख सितार सामने election का एलान किया है उसको आप किस नजर से देखते हैं और क्या उसमें हिस्सा लेंगे रोस देखी सार अच्छा मुस्या आप फर्मा रहे हैं देखे बीबी बहुत सारी बाते अभी गुजर गई हैं बताने के लिए लेकिन वक्त भी कम है एक बात मैं आपको वाज़े तोर पर बता दू के जितने भी अराकीने इसेंब्ली हैं सुबाई इसेंब्ली पावमी सैन ठीक है ये जब वोट कास करने जाएंगे ये एक बहुत चुट असा इलेक्टरल कालिज है और गिंती के अफर अफर एम पीएज हैं उनके ओपर तीन बोज होंगे वोट डालते वाफ़ एक बोज होगा उनके जमीर का दूसरा बोज होगा खादान का तिसरा बोज होगा उन ने ये आमानत हवाले की थी अब आगे चलते हम इस बात को कि जैसे शाय से इससे अपने फरमाया था कि ये अच्छी बात दी है कि एक नया आदमी आया और उसे हम मनतखब कर दे हमारे ये भी मसला नहीं है नया फर्द अगर कोई आता है और अपने साथ मेरिट लेके आता है तो कोई जरूरी नहीं है कि हम इतने पुराने हैं हमी बनेंगे अगर नया चेहरा नई परसनलिटी और अपने साथ एक अच्छा बैगिज लेके आती है तो हम तो खुद विड़ा होते रहें मिसाल के तौर पे बैरिस्टर सेफ थे वो सूब सरत से थे पक्तों थे लेकिन व अगर दूसरी जमातों में आप जा के देख लें कि कोई अर्दू स्पीकिंग अगर अपने मेरिड रखता है तो क्या वो कभी लाड़काना से मुन्तखब करवाए किसी ने या चार संता से लड़वाया या किसी ने लाहोर से लड़वाया हमारे पास मेरिड है मेरिड की बन अगे भी बात करें अभी के लिए हम इजासत दें लेकिन दस बचे आप से फिर मुलकात होगी आसमा जांगी साहिबा बिचर गई हमसे we will be doing a special transmission to pay a tribute to this great lady दस बचे तक तुबारा मुलकात तब तक अपना खेल रखिये, Allah Hafiz झाल बात करें लेकिन लेकित अपना संग बद्ञड़वाया हमसे जाणे करें लेकिन आफम्झा खेल लेकिन आसमी वेड़वा़वा़वा़वावाषय दमन ह सकती है